हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका Raveena's kitchen में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी और एकदम गजब की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो आज हम बनाएंगे समोसा रोल की रेसिपी। समोसे आपने कई बार खाए होंगे, लेकिन आप एक बार इस तरीके से बनाकर देखिए, आपको इसका टेस्ट बहुत पसंद आएगा। तो देख सकते हैं कितने खस्ता और एकदम क्रिस्पी बने। आप इसकी लेयर देख सकते हैं, इसकी ऊपर की जो परत है देख सकते हैं कितनी खस्ता बनी और एकदम क्रिस्पी। इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब है। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है डेढ़ कटोरी मैदा। अगर आप कप से देखेंगे तो ये दो कप के लगभग मैदा है फ्रेंड्स। तो आप इसको इसी तरीके से डाल दें। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक, साथ ही इसमें डाल देंगे एक चम्मच अजवाइन। थोड़ा सा क्रश कर लेंगे हाथों से, अच्छे से इनको मिक्स कर लेंगे। आप क्वांटिटी अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। अब हम इसमें तीन चम्मच मोयन के लिए ऑयल डाल देंगे। तो इससे क्या होगा कि जो आप समोसा या रोल कुछ भी बनाएंगे तो ये आपके बबल्स नहीं आएंगे और बहुत ही खस्ता और एकदम क्रिस्पी आपका बनकर तैयार होगा। तो अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। तो इसी तरीके से मिक्स कर लूँगी मैं। अब मैं हाथों से मिक्स करूँगी क्योंकि ये चम्मच से बराबर से नहीं होएगा, तो आप जैसे चाहें वैसे कर लें। तो अब हम इसको हाथों से मिक्स करेंगे और इसमें पानी डालते जाएंगे। एक साथ पानी नहीं डालेंगे हम, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। ये देखिए, इस तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। अब हम इसमें पानी डालेंगे और इसका एक डो तैयार करेंगे। बहुत ही खस्ता आपके ये जो समोसा रोल है बनकर तैयार होंगे फ्रेंड्स, और एकदम न्यू रेसिपी है। आप इसको एक बार बनाकर देखिए। आपके घर में बर्थडे है या बच्चों की छोटी मोटी पार्टी है तो आप गेस्टों के लिए ये बना सकते हैं। और एक जब आप इसको सर्व करेंगे तो एक नई रेसिपी है, एक अलग सा लुक आएगा पार्टी में। तो आप इसको एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा और इसका टेस्ट तो बहुत ही लाजवाब है। तो यहाँ पे हमने डो को तैयार कर लिया है। थोड़ा सा ऑयल लगा के इसको पाँच मिनट के लिए रेस्ट करेंगे, जब तक हम बना लेंगे समोसा रोल के लिए स्टफिंग। तो इसी तरीके से आप ऑयल लगाकर इसको रख दें। अब हम स्टफिंग बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच तेल ले लिया है और साथ ही एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सौंफ और जो साबुत वाला धनिया होता है एक चम्मच आपको वो लेना है। ये तीनों चीज़ों को हम तेल में डाल देंगे और अच्छे से हम इनको थोड़ा सा कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ तीन से चार हरी मिर्ची ली है कटी हुई मैंने, और चार पांच मैंने आलू लिए हैं उबले हुए। तो इसी तरीके से हम कुछ सेकंड के लिए इनको भूनेंगे। अब हम इसमें मटर डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने लगभग पचास ग्राम यहाँ पे मैंने ग्रीन मटर लिए हैं, फ्रोज़न मटर है। आप अगर फ्रोज़न यूज़ नहीं करें तो आप फ्रेश भी ले सकते हैं, उसको आप थोड़ा सा बॉईल कर लें। एक चम्मच हल्दी डाल देंगे छोटी वाली, एक छोटी चम्मच नमक डाल देंगे, एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची डाल देंगे। साथ ही इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच गरम मसाला और एक छोटी चम्मच हम इसमें डाल देंगे अमचूर पाउडर, मैंगो पाउडर।
आप क्वांटिटी अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं फ्रेंड्स, आप कम या ज़्यादा जितना आपको बनाना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे मैश किए हुए आलू। तो इस तरीके से आप आलू को डाल दें और अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे मसाले को, ताकि जो हमारे आलू हैं वो मसाले के साथ में अच्छे से मिक्स हो जाएं। और गैस का फ्लेम आप लो रखेंगे और लो फ्लेम पे हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारे आलू उबले हुए हैं तो हमें इनको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस हम एक से दो मिनट के लिए इनको गैस के ऊपर थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। साथ ही हम इसमें डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी, थोड़ा सा हाथों से क्रश कर लेंगे और इस तरीके से आप इसमें डाल दें। हरा धनिया आप डाल सकते हैं। इसी तरीके से एक से दो मिनट के लिए इसको थोड़ा सा पकाएंगे और गैस को बंद कर देंगे। अब हम एक पेस्ट बनाएंगे। तो यहाँ पे हम मैदा और पानी को घोलकर अच्छे से एक पेस्ट बना लेंगे। तो दो चम्मच मैंने यहाँ पे मैदा लिया है और थोड़ा सा हम इसमें पानी डालेंगे और अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे, जैसे कि बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहे, कोई भी गांठ ना रहे इसमें, लम्स वगैरह। तो थोड़ा सा पानी इसमें और डालेंगे, ये गाढ़ा है। और पानी डाल के हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें इस पेस्ट को ज़्यादा पतला नहीं करना है बिल्कुल भी, हम मीडियम सा पेस्ट रखेंगे जो ना तो बिल्कुल गाढ़ा हो और ना ही ज़्यादा पतला हो। ये देखिए इस तरीके का हम इसको बना लेंगे। फ्रेंड्स, अब जो हमने आटा बनाया था उस आटे को लेंगे। तो यहाँ पे मैं आटे की चार लोइयाँ तोड़ लूँगी। इस तरीके से चार लोइयाँ बना लेंगे। चार हिस्सों में इसको डिवाइड कर लेंगे इक्वल साइज़ में। तो देखिए मैंने इस तरीके से ले लिया है। आप अपने हिसाब से जितना आटा ले रहे हैं उतने हिस्सों में आप इसको डिवाइड कर लें। अब हम इसको थोड़ा सा डस्ट करेंगे सूखा मैदा और इसको हम बेलेंगे। तो इस तरीके से हम इसको बेलेंगे। हमें इसको ज़्यादा पतला नहीं बेलना, ज़्यादा मोटा नहीं बेलना, लेकिन आप जब जितनी रोटी बेलते हैं उतना थोड़ा पतला बेलिए, रोटी से थोड़ा पतला बेलिए आप। तो बस आपको इसी तरीके से बेल लेना है। आप देख सकते हैं मैंने कितना पतला बेला है। तो इसी तरीक़ा से आप बेल लें। अब हम इसके साइडों को कट कर लेंगे। इसके चारों साइडों को हमें चाकू से कट करके निकाल देना है। ये देखिए इस तरीके से। तो दूसरी साइड का भी मैं निकाल दूंगी। तो बस बहुत ही सिंपल है फ्रेंड्स, बहुत आसानी से आप इसको बना पाएंगे। तो इसी तरह से आप कट कर लें। अब जो हमने स्टफिंग बनाई थी उसको हाथों में लेंगे और एक तरीके से शेप देंगे और इसको रखेंगे इसके ऊपर और इसको कट लगाएंगे। अब हम स्टफिंग को बीच में रखेंगे सेंटर में और फिर से इसको कट लगाएंगे। इसका नाप लेने के लिए मैंने सेंटर में रखा था, तो इससे हमें पता चल गया कि इसमें तीन बन जाएंगे। हमारी जो पट्टियां हैं, समोसा रोल हम बना रहे हैं, तो इस तरीके से तीन पट्टियां एक रोटी बेलने पर आपकी बन जाएंगी। अब हम इस तरीके से स्टफिंग को थोड़ा अंदर करते हुए इसको रोल करेंगे। ये देखिए इस तरह से रोल करते हुए हम एंड तक आएंगे। ये देखिए, और थोड़ा सा हम इसको रुकेंगे अभी। अब जो हमने पेस्ट बनाया था वो पेस्ट हम लगाएंगे इस तरह से। देखिए ये देखिए तो अब हम इस पेस्ट को लगाकर इसको अच्छे से इस तरह से चिपका देंगे, इसके ऊपर सील कर देंगे हम इसको। इससे क्या होगा कि जब हम फ्राई करेंगे तो ये जो हमारा समोसा रोल है ये खुलेगा नहीं और स्टफिंग को हम इसी तरीके से रहने देंगे, ये दिखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में भी टेस्ट इसी तरह से बहुत अच्छा आएगा। तो आप इसी तरीके से बनाइए। तो बाकी के समोसा रोल को भी मैं इसी तरह से बना लूँगी। ये देखिए मैं आपको फिर से दिखा रही हूँ। तो आपको इसी तरीके से बना लेना है। ये देखिए एंड में आके हम रुकेंगे और थोड़ा सा ये पेस्ट लगाएंगे और अच्छे से हम इसको सील कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से हम इसको सील कर देंगे। तो यहाँ पे मैं इसी तरीके से सभी समोसा रोल को बना लूँगी। ये देख सकते हैं कितने दिखने में अच्छे लग रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सभी समोसा रोल को बना लिया है। तो आप भी इसी तरीके से बना लीजिए, बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, इसे कोई भी बना सकता है। अब हम तेल गरम कर लेंगे। तेल हमारा ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम फ्लेम पे मीडियम तेल गरम होना चाहिए। अब हम इनको डाल देंगे एक के बाद एक सभी समोसा रोल को। अब गैस का फ्लेम जो है हम लो कर देंगे और लो फ्लेम पे हम इनको पकने देंगे। बिल्कुल भी बबल्स नहीं आएंगे आपके जो समोसा रोल बनाएंगे और बहुत ही खस्ता बनेंगे, एकदम क्रिस्पी बनेंगे। आप इनको लो फ्लेम पे पकाइएगा, ना तो आप इनको मीडियम फ्लेम पे ना हाई फ्लेम पे, लो फ्लेम पे पकाइए आप इनको। आठ से दस मिनट में आपके समोसा रोल बनकर तैयार होंगे और इस तरीके से हम इनको चिमटे की मदद से पलट लेंगे। तो बस इसी तरीके से मैं इनको पलट लूँगी और दूसरी साइड से भी हम इनको सेकेंगे और गैस का फ्लेम आपको लो रखना है। तो देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा गोल्डन कलर आ रहा है जो हम समोसा रोल बना रहे हैं। ये देखिए दिखने में ही कितने अच्छे लग रहे हैं। तो बीच बीच में आप इस तरीके से दो दो तीन तीन मिनट में इनको चलाते रहिए, घुमाते रहिए इस तरीके से, ताकि जो हमारे समोसा रोल हैं वो हर तरीके से सिके और हर तरफ से इनका कलर इक्वल आएगा। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। तो बीच बीच में आप इस तरीके से चलाते रहिए, इनको घुमाते रहिए ताकि हर तरफ से ये सिकेंगे और बहुत ही खस्ता और एकदम क्रिस्पी आपके बनकर तैयार होंगे। लो फ्लेम पे आप इनको सेकिए, बिल्कुल भी बबल्स नहीं आएंगे। कुछ लोग समोसे सेकते हैं तो उनके समोसों पर बबल्स आ जाते हैं, तो बिल्कुल भी नहीं आएंगे आप इस तरीके से अगर आप सेकेंगे लो फ्लेम पर। तो यहाँ पे हमारे समोसे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, इनको निकाल लेंगे और गैस को बंद करेंगे, इसकी प्लेटिंग करेंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स बनकर तैयार है हमारी एकदम नई रेसिपी। तो आप इसको ट्राई ज़रूर करिएगा। फ्रेंड्स आप इस रेसिपी को घर में छोटी मोटी पार्टी हो तो आप उस पर बना सकते हैं। आपके घर में बच्चों का बर्थडे हो तब भी आप बना सकते हैं। और आपके गेस्टों को जब आप ये बनाकर सर्व करेंगे तो कुछ नया लगेगा दिखने में और खाने में भी। तो वो आपसे इसको पूछेंगे कि आपने कैसे बनाया है, तो आपकी बहुत ही तारीफ़ करेंगे। तो आप इसको एक बार बनाकर ज़रूर देखिए। तो देख सकते हैं इनका कलर देख सकते हैं आप, एकदम खस्ता हमारे समोसा रोल बनकर तैयार है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस करना। देख सकते हैं आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, आप मार्केट से समोसे लाना भूल जाएंगे फ्रेंड्स। एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिए, बच्चे हों या बड़े सभी को ये बहुत पसंद आएगी। तो अगर रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना।